नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर Algo Crab के इस वीडियो ट्यूटोरियल में। मैं हूं आपका दोस्त परवीन राणा और आज के इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे किस तरीके से हम automatic trading कर सकते हैं Kotak Securities के अकाउंट के अंदर। जी हाँ दोस्तों, रिसेंटली हमने Kotak Securities को अपने Algo Crab के प्लेटफॉर्म में अटैच किया है। अगर आपके पास कोटक का अकाउंट है तो आप इजीली उसको लिंक कर सकते हैं हमारे प्लेटफॉर्म के साथ और automatic trading कर सकते हैं। अगर आपको technical analysis आती है तो भी, और अगर आपको technical analysis नहीं आती है और या फिर आपके पास टाइम नहीं है ट्रेडिंग करने के लिए तो भी आप हमारे प्लेटफॉर्म को यूज़ कर सकते हो, क्योंकि हमारे प्लेटफॉर्म पर आपको मिलती हैं अलग अलग प्री डिफाइंड Strategies. हमारी प्री डिफाइंड Strategies को यूज़ करना बहुत ही आसान है, सिंपली आप दो तीन क्लिक करके उसको एक्टिवेट कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे किस तरीके से आप ये सारा प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हो। वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा तो मैं व्यूअर्स से रिक्वेस्ट करूँगा कि पूरा वीडियो देखें, और जो व्यूअर्स पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, और हमारे रिटर्निंग कस्टमर से रिक्वेस्ट करूँगा कि वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि हमारा वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके और आपके वीडियो लाइक कमेंट से हमें और ज़्यादा प्रोत्साहन मिलता है अच्छे अच्छे वीडियोज़ बनाने के लिए। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं ये हमारा Algo Crab का प्लेटफॉर्म है। Algo Crab के प्लेटफॉर्म पे आने के बाद आपको टॉप राइट में दो बटन मिलते हैं। पहला बटन साइन अप का है, दूसरा बटन लॉगिन का है। अगर आप न्यू यूज़र हैं तो आप साइन अप करेंगे। साइन अप करने के बाद छः दिन का ट्रायल मिलेगा आपको। अगर आप ऑलरेडी Algo Crab के यूज़र हैं तो आप लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ पर लॉगिन करने के बाद आपको डैशबोर्ड की स्क्रीन दिखती है, वो मैं आपको आगे दिखाऊंगा। सबसे पहले हमारा काम है कि यहाँ पर किस तरीके से साइन अप करें। तो साइन अप के लिए मैंने आपको डिटेल बता दी कि किस तरीके से आपको यहाँ पर डिटेल फिल करनी है। मेरे पास ऑलरेडी एक अकाउंट है तो मैं आपको साइन इन करके आगे की चीज़ें दिखाता हूँ। साइन अप होने के बाद हमारे को यहाँ पर जाना है ऑथेंटिकेशन के पेज में। ऑथेंटिकेशन के पेज में सबसे पहला ऑप्शन है हमें ब्रोकर सिलेक्ट करना है, ठीक है। अब ब्रोकर सिलेक्ट करने के बाद देखिए क्लाइंट आईडी और क्लाइंट पासवर्ड ये तो आपके पास हैं। आपको चाहिए क्या एपीआई की, कंज्यूमर की या एपीआई सी, एपीआई सीक्रेट और टोकन, ये दो चीज़ें आपको रिक्वायर्ड हैं। अब ये दो चीज़ें आपको कहाँ से मिलेंगी दोस्तों, ये मिलेंगी हमें हमें Kotak Securities पे जाकर। डिस्क्रिप्शन में दो यूआरएल दे दूंगा जिन जिन पे हमें जाना है। सबसे पहला यूआरएल है ये, यहाँ पर आपको जाना है, ठीक है। ये आपका Kotak Securities dot com करके ये एपीआई ट्रेडिंग का एचटीएमएल का पेज। यहाँ पर जाने के बाद आपको क्या करना है कि गेट स्टार्टेड का जो बटन है इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने से कुछ डिटेल्स आपसे मांगेगा, क्योंकि मैं ऑलरेडी यहाँ पर यहाँ पर देखिए मैं यहाँ पर मैं गया तो इसने मुझे बोला you are already registered to Kotak trading API. तो क्योंकि मैं ऑलरेडी रजिस्टर हूँ इसलिए मुझे इस तरीके से दिखा रहा है। आपको दूसरी स्क्रीन दिखाई देगी, जो भी इंस्ट्रक्शन आए आप उनको फिल कर सकते हो और फिल करने के बाद आपकी मेल पर एक नया आईडी और पासवर्ड आएगा।
आईडी तो सेम रहेगी, पासवर्ड थोड़ा सा डिफरेंट होगा। वो आईडी और पासवर्ड आपको आके एक दूसरे प्लेटफॉर्म पे डालना है। अगर आपको ये प्रोसेस करने में कोई प्रॉब्लम आए तो आप इनके कस्टमर केयर पे बात करके इनसे कह सकते हो कि मुझे एपीआई, कोटक एपीआई के लिए रजिस्टर करना है। एपीआई फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिलेगी, कोई प्राइसेस नहीं है एपीआई के इनके। और इंट्राडे में ब्रोकरेज भी शायद कुछ कम लेते हैं, तो आप अगर आप अकाउंट खुलवाना चाहें तो अकाउंट भी खुलवा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पेज ये है दोस्तों, ये लॉगिन का पेज है, ये भी आपको मैं वहाँ पर दिखा दूंगा, डिस्क्रिप्शन में आप इसको भी देख सकते हो, ठीक है। इसको यूज़ करने के लिए आप आसानी से उस सेम लिंक पे क्लिक करके जा सकते हो। यहाँ पे मैं अपने आईडी पासवर्ड डाल रहा हूँ। आईडी पासवर्ड डालने के बाद दोस्तों कुछ इस तरीके का पेज खुलता है, ठीक है। यहाँ पर ये APIs हैं, अलग-अलग APIs कौन-कौन सी हैं। आप अगर टेक्निकल नहीं है तो आपको इधर इतना कुछ जानने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ एप्लीकेशंस पे जाना है। कुछ भी एप्लीकेशन का नाम लिख सकते हैं, अपना नाम लिख सकते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं। यहाँ पर रिक्वेस्ट में आपको अनलिमिटेड कर देना है कि टोकन के बाद कितनी रिक्वेस्ट, अनलिमिटेड रिक्वेस्ट कर दो। सेल्फ का कंटेंट जेवीटी, यहाँ पर कुछ भी डिस्क्रिप्शन लिख दो कि I want to trade automatic with this APIs and all. तो जैसे ही आप सेव करोगे तो यहाँ पर एक रो क्रिएट हो जाएगी। जैसे यहाँ पर मेरी एक ऑलरेडी एक रो क्रिएट है जहाँ पर लिखा हुआ है डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशन, ऑनर नेम और ये सब इससे सारी चीज़ें लिखी हुई हैं यहाँ पर, ठीक है। तो जैसे ही आप अपना एप्लीकेशन क्रिएट करेंगे तो यहाँ पर इस तरीके से दिखेगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इस तरीके से पेज खुलेंगे, ठीक है। इसमें आपकी कंज्यूमर की लिखी हुई है और कंज्यूमर सीक्रेट लिखा हुआ है यहाँ, ठीक है। आपको जाना हो ओ टू टोकन पे, यहाँ पे आपको की और ये टोकन दिखेगा, एक्सेस टोकन, ठीक है। यहाँ पे आप जनरेट कर सकते हो एक्सेस टोकन। जैसे आप जनरेट एक्सेस टोकन पे क्लिक करोगे तो ये पूछेगा कि कितने सेकंड के लिए आपको ये करना है, ठीक है। अगर आपको एक दिन के लिए करना है तो आप छत्तीस सौ सेकंड कर सकते हो। आपको ज़्यादा दिनों के लिए करना है तो आप इसको ज़्यादा इस तरीके से जितना मर्जी कर सकते हो उतने सेकंड तक ये काम करेगा आपका टोकन, ठीक है। उसके बाद जैसे ही आप जनरेट टोकन पे क्लिक करोगे तो आपको एक नया टोकन मिलेगा। ये टोकन आपको कॉपी कर लेना है और उसके बाद इस विंडो को क्लोज कर देना है, ठीक है। यहाँ तक आपका काम हो गया, कंज्यूमर की मिल गया, अब आपको एक्सेस की मिल गया, एक्सेस टोकन मिल गया, ठीक है। ये दो चीज़ें हमारे लिए इंपॉर्टेंट थी, एक कंज्यूमर की और एक एक्सेस टोकन। ये दोनों चीज़ मिलने के बाद हमें आना है अपने प्लेटफॉर्म पे, Algo Crab पे, ठीक है। जैसे ही हम Algo Crab के प्लेटफॉर्म पे आएंगे वहाँ पर हमें दो चीज़ें डालनी है, कंज्यूमर की और टोकन, ठीक है। टोकन मैं यहाँ पे अपडेट करता हूँ, ठीक है। ये मैंने नया टोकन डाला। अभी देखो एक चीज़ और दिखाता हूँ, देखो यहाँ पे दिखा रहा है एक्सेस टोकन इनवैलिड, क्योंकि मैं पुराना टोकन डाला हुआ है, ठीक है। अब जब मैं नया टोकन जो अभी मैंने नया जनरेट किया उसको डाल के अपडेट करता हूँ, अपडेट करने के बाद जब मैं वैलिडेट टोकन करूँगा तो ये मुझे दिखाएगा एक्सेस टोकन वैलिड, ठीक है। एक्सेस टोकन वैलिड आना बहुत ज़रूरी है। अगर एक्सेस टोकन वैलिड आता है तभी आपका ट्रेड वैलिडेट होगा, यानी कि तभी आपका ट्रेड जाएगा आगे, अदरवाइज ट्रेड नहीं जाएगा, ठीक है। तो ये कंप्लीट प्रोसेस था किस तरीके से आप ऑथेंटिकेशन कर सकते हो। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। अगर मैं बात करूँ अलग ब्रोकर्स की, जो बाकी के ब्रोकर्स हैं वो उनका एक्सेस टोकन लेने का तरीका थोड़ा ईजी होता है, ठीक है। Kotak Securities का थोड़ा सा टफ है।
दूसरी चीज़, अब यहाँ पे मैं अगर कोटक का लॉगिन करता हूँ तो यहाँ पे मुझे लॉगिन की ये विंडो मिलती है, ठीक है। लॉगिन करने के लिए मैं यहाँ पे लॉगिन डिटेल डालता हूँ। ये दूसरा एक चीज़ और भी मैं बताना चाहता हूँ, कोटक की वेबसाइट भी मुझे इतनी खास फास्ट दिखाई नहीं देती, देखने में बहुत मतलब आप देख रहे हो, हो गया आपकी स्क्रीन पे कि ये बहुत स्लो सी काम करती है। तो अगर Kotak Securities का कोई बंदा ये वीडियो देख रहा है तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि थोड़ा इस पर और काम करें। यहाँ पर ओटीपी डालना है, ओटीपी हमें मिलेगा हमारे इस पे मोबाइल नंबर पे ये आएगा, तो मोबाइल नंबर से ओटीपी को कॉपी करना है और उसके बाद यहाँ पे पेस्ट करना है। अगर एक दो मिनट तक ओटीपी ना आए तो फिर एक बार रीसेंड कोड पे क्लिक कर देना, ठीक है। रीसेंड कोड पे क्लिक करने के बाद में भी आपका थोड़ी बहुत देर में आपको मिल जाए। कई बार क्या होता है ना कि एक सिंगल अटेम्प्ट में आता नहीं है एक दो मिनट तक पासवर्ड। ये मैंने अपना अकाउंट लॉगिन कर लिया। फिलहाल तो मैं आपको बताऊं कि हमारे प्लेटफॉर्म पे मैं हर एक वीडियो में बताते रहता हूं कि हमारे प्लेटफॉर्म पे Strategies का सेक्शन है जिसमें आठ अलग-अलग Strategies मिलती हैं। इन Strategies में से कोई भी Strategies आप यूज़ कर सकते हो, बहुत ही नॉमिनल चार्जेस हैं, ठीक है। पंद्रह सौ से लेके तीन हज़ार के बीच के इसके चार्ज हैं। तो सबसे पहले कोई भी स्ट्रेटजी यूज़ करने से पहले आप ये देख सकते हो कि वो इंट्राडे की है, पोजिशनल की है, ठीक है। अगर आपको इंट्राडे ट्रेडिंग करनी है तो आप उस स्ट्रेटजी को चूज़ कर सकते हो, पोजिशनल करनी है तो पोजिशनल वाली स्ट्रेटजी को चूज़ कर सकते हो। अब सबसे पहले आपको कहाँ जाना है, हीट मैप पे जाना है। हीट मैप पे जाने के बाद आपको सिलेक्ट करना है स्ट्रेटजी। यहाँ पे कोई भी एक स्ट्रेटजी सिलेक्ट कर सकते हो। ईगल कर, ईगल्स ट्रेडिंग स्ट्रेटजी मैं सिलेक्ट करता हूँ।
तो यहाँ से आप ये सिलेक्ट कर सकते हो कि कौन सी स्ट्रेटजी आपके लिए प्रॉफिटेबल है, कौन सी स्ट्रेटजी अच्छा काम कर रही है। उस तरीके से आप ये प्लान करके कि भाई मुझे इस वाले सिंबल में ट्रेड करना है, आप आगे बढ़ सकते हो।
तो दोस्तों ये था प्रोसेस ऑथेंटिकेशन का कि किस तरीके से आप ऑथेंटिकेट कर सकते हो। अगर आपका अकाउंट Kotak Securities में है तो आप किस तरीके से उसको लिंक कर सकते हो Algo Crab के साथ। अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप ऑटोमेट कर सकते हो अपनी ट्रेड्स को और किस तरीके का प्रोसेस होता है इसको यूज़ करने का। साथ ही साथ मैं आपको दिखाऊंगा कि MT4 के साथ या ट्रेडिंग व्यू के साथ या एमी ब्रोकर के साथ आप इसको किस तरीके से लिंक कर सकते हो। हमारे प्लेटफॉर्म पे काफ़ी सारी फ्रीबीज अवेलेबल है जिनको आप यूज़ कर सकते हो अगर आप चार्टिंग प्लेटफॉर्म यूज़ करते हो तो। आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and happy trading.